उत्तरकाशी में पिछले साल धरासू जोगत मार्ग में हुए वाहन हादसे में घायल युवती को आखिरकार प्रशासन से मदद मिल गई है, जहां DM डॉक्टर आशीष चौहान ने पीड़िता के परिजनों को स्वयं एक लाख रुपए का चेक दिया। इसके साथ ही DM ने पीड़िता के परिजनों को अन्य जरूरी सामान भी प्रदान किया। वहीं DM के हस्तक्षेप के बाद घटना के अन्य घायलों को भी मुआवजे की धनराशि प्रदान कर दी गई है। इसके साथ ही DM ने पीड़िता के इलाज के लिए हर संभव मदद प्रदान करने का भरोसा भी दिया। DM ने मुआवजा वितरण में लापरवाही बरतने वाले अधिकारियों से स्पष्टीकरण मांगते हुए उन्हें जिम्मेदारी से कार्य करने की हिदायत भी दी।
मीडिया के माध्यम से मुझे ये चीज़ संज्ञान में आई थी कि उन्हें लंबे समय से सहायता राशि नहीं मिली। तो इस संबंध में मैंने जब इंक्वायर किया तो, तो कुछ डिपार्टमेंटल डिलेज थे, उसके लिए एक्सप्लेनेशंस कॉल किए गए और उसके बाद में उन्हें वन लाख रुपए की जो आर्थिक सहायता होती है परमानेंट लॉसेस जो होते हैं उस स्थिति में, तो बाकी सारे घायलों को भी हमने वो सहायता राशि दी है। इसके अतिरिक्त हम लोगों ने उस बच्ची के लिए कैरम बोर्ड, टीवी और वाटर बैग और इस तरीके की एडिशनल फैसिलिटीज़ या एडिशनल चीज़ें भी दी हैं। और कोशिश ये की जाएगी कि ट्वेल्थ की स्टूडेंट है तो प्राइवेट उसके थ्रू किसी तरीके से उसकी स्टडीज़ को कंटिन्यू करवाया जाए।
आपको बता दें कि 15 अक्टूबर को धरासू जोगत मार्ग के भड़कोट क्षेत्र में एक टैक्सी अनियंत्रित होकर 50 फीट गहरी खाई में गिर गई थी, जिसमें पाँच लोगों की मौके पर ही मौत हो गई थी, जबकि बनकौट निवासी प्रियंका पुत्री रमेश सिंह सहित पाँच अन्य लोग घायल हो गए थे। प्रियंका की रीढ़ की हड्डी में गहरी चोट आई, जिसको देखते हुए DM ने खुद पीड़िता के परिवार को एक लाख रुपए का चेक सहित व्हीलचेयर, वाटर बैग, टेलीविजन और कैरम बोर्ड प्रदान किया। पंजाब केसरी टीवी के लिए उत्तरकाशी से आशीष मिश्रा की रिपोर्ट।